काम बताता हूँ जिसका नाम है CNC operator. एक मशीन होता है। अगर आप CNC का काम सीख के अगर आप कुवैत के अंदर आते हो तो आपको कुवैत में अच्छी सैलरी मिल सकती है, क्योंकि इस काम का, इस टेक्नीशियन की ज़्यादा रिक्वायरमेंट होती है कुवैत के अंदर। तो आप इस काम को सीख के आप कुवैत के अंदर आइए। तो दोस्तों guys, welcome back to my another video and my name is Nilesh. तो ये जो CNC operator जो जॉब है कुवैत के अंदर, जो इंडस्ट्रियल एरिया होता है वहाँ पे इसका ज़्यादा रिक्वायरमेंट होता है। ओके, तो इसका ज़्यादा रिक्वायरमेंट इसलिए होता है क्योंकि ये पूरा टेक्नीशियन वर्क है और इसमें बहुत सारा सैलरी भी अच्छा मिलता है। तो अगर आप कुवैत के अंदर आना चाहते हो तो इस काम को आप सीख लीजिए, क्योंकि जो CNC operator एक प्रोग्रामिंग मशीन होता है, जो हर एक प्रकार की जो डिफरेंट डिफरेंट जो पार्ट्स होता है वो CNC machine से बनाया जाता है। जैसे कि जो गाड़ी का पार्ट्स होता है, जो गाड़ी की औजार होती है, बहुत सारे जो सामान होता है।
CNC वो।
मशीन में जो ऑपरेटिंग सिस्टम होता है ऑटोमेटिक होता है, उस पर एक बार जब आप प्रोग्राम एक बार सेट कर देते हो तो ऑटोमेटिक उसी प्रोग्राम पे वो मशीन चलती है। ओके, दूसरा उसी का एक काम है जिसका नाम है टर्नर मशीन जिसे कहा जाता है। टर्नर मशीन जो होता है एक मैनुअल वर्क होता है। तो टर्नर जो मशीन होता है उसकी इतनी रिक्वायरमेंट यहाँ पे नहीं है। ओके, और जो टर्नर की जो वर्क होता है वो ज़्यादा करके इंडिया के अंदर वो मशीन यूज़ किया जाता है, और भी जगह पे यूज़ होता है, यहाँ भी यूज़ होता है। बाकी ज़्यादा CNC machine का ज़्यादा डिमांड है कुवैत के अंदर। तो अगर आप CNC machine अगर ऑपरेटर है, अगर आप एक टर्नर है, अगर आप टर्निंग का काम आपको मालूम है, ओके, अगर आप टर्निंग मशीन चलाते हो, ओके, तो आपके लिए CNC जो मशीन है उसको चलाने में आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होएगा, उसको सीखने में कोई प्रॉब्लम नहीं होएगा। इसको जस्ट कंप्यूटर नॉलेज थोड़ा सा होना चाहिए। और CNC machine जो है टोटल प्रोग्रामिंग किया जाता है, प्रोग्रामिंग के हिसाब से वो मशीन को ऑपरेट किया जाता है, उसके हिसाब से वो चलता है। ओके, क्योंकि CNC machine अगर आप चलाना सीख लेते हो तो यहाँ पे कम से कम आप महीने का 90 से 80 हज़ार, 1 लाख रुपए तक आप यहाँ पे कमा सकते हो। ओके, अगर आप एक नॉर्मल, अगर आप फ्रेशर है, अगर आप फर्स्ट टाइम कुवैत के अंदर आते हैं CNC machine operating करने के लिए, तो आपको यहाँ पे ज़्यादा से ज़्यादा आपको यहाँ पे 40,000 50,000 रुपये आप तक आपको सैलरी मिल सकती है। ओके, अगर जब आपको एक एक्सपीरियंस हो जाता है तो आप एक्सपीरियंस होने के बाद आप कहीं भी दूसरी जगह जॉब देख सकते हो। ओके, और फिर आपको वहाँ पे अच्छी सैलरी आपको मिल जाएगी CNC machine operator की। और मैं आपको खाली कुवैत के अंदर नहीं कहता हूँ, पूरी गल्फ़ कंट्री में, चाहे वो सऊदी हो, ओमान हो, कतर हो, ओके, चाहे जॉर्डन हो एंड what ever, तो इसकी जो डिमांड से बहुत हाई होता है, क्योंकि इससे बहुत सारे काम होते हैं। तो अगर आप सोच रहे हैं विदेश में आके काम करने के लिए, तो आप इस जॉब को आप सीख लीजिए। इस जॉब को सीख के आप यहाँ पे चले आइए और यहाँ पे एक अच्छा पैसा कमा सकते हो। ओके, अगर चैनल पे फर्स्ट टाइम आते हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो, घंटी को भी दबा दो, ऑल बटन को भी दबा दो, तो जो वीडियो मैं बनाऊंगा इन्फॉर्मेशन वाली तो उसकी नोटिफिकेशंस आप लोग को मिल जाएगा। ओके।